नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. 18 अक्टूबर को वैसे तो उत्तर भारत में दिन भर रुक रुक कर बारिश होती रही, लेकिन किसानों ने सरकार की आंखों से बारिश करा दी। वो समझ ही नहीं पा रही थी कि क्या किया जाए। भाजपा के प्रवक्ता शाम को टीवी चैनलों पर बैठकर किसानों के रेल रोको अभियान को नाकाम बता रहे थे, लेकिन नरेंद्र मोदी सरकार खुद ही इस बात का ऐलान कर रही थी कि किसानों ने सचमुच में देश की रफ्तार को थाम लिया, देश के लोग उनके साथ खड़े हुए और हम कुछ नहीं कर सके। भारतीय रेलवे ने खुद ही अपनी जानकारी में कहा कि किसान आंदोलन की वजह से देश भर में करीब दो सौ तिरानवे ट्रेनें प्रभावित हुई। कुल एक सौ चौरासी लोकेशन पर किसानों ने रेलवे ट्रैक के पास आंदोलन किया। एक सौ अट्ठारह रेलगाड़ियों को मंजिल से पहले रोकना पड़ा, तैंतालीस रेलगाड़ियों को रद्द करना पड़ा और एक का रूट बदला गया। पचास रेलगाड़ियों को आंशिक तौर पर कैंसिल किया गया, मतलब जहां पहुंचना था उससे पहले तक ही उनको चलाया जा सका। अट्ठारह अक्टूबर को किसानों के इस विरोध प्रदर्शन की वजह से ठप पड़ने वाली रेलगाड़ियों में कोई डेढ़ सौ मालगाड़ियां भी थीं। इनमें से पचास फीसद यानी पचहत्तर रेलगाड़ियों में कोयला लदा हुआ था और उन्हें बिजली घरों तक पहुंचाया जाना था। आप जानते हैं कोयले की कितनी किल्लत है। किसान सवेरे से ही जत्थों में रेलवे ट्रैकों पर डट गए थे। नतीजा, लुधियाना ठप, अमृतसर ठप, दिल्ली ठप, रोहतक ठप, अंबाला ठप, सोनीपत, भटिंडा, जींद, पानीपत ठप। पूरे पंजाब में रेलगाड़ियों की आवाजाही रुकी रही, हरियाणा में रुकी रही, राजस्थान के कई हिस्सों में भी मुसाफिरों पर असर पड़ा, उत्तर प्रदेश में असर पड़ा। रेलवे ने खुद बताया कि बरेली से रोहतक नई दिल्ली की गाड़ी रद्द करनी पड़ी। इसी तरह नांदेड़ से श्रीगंगानगर से दिल्ली की रेलगाड़ी को रोकना पड़ा। कई रेलगाड़ियों को फाजिल्का में रोकना पड़ा। मेरठ, सहारनपुर, शामली, गाजियाबाद, मुरादाबाद से तो कोई गाड़ी नहीं गुजरी। रेल रोको आंदोलन को नाकाम करने के लिए उत्तर प्रदेश में चौवालीस कंपनी पीएसी और चार कंपनी अर्धसैनिक बलों की तैनाती एक दिन पहले ही कर दी गई थी। चौदह संवेदनशील जिलों में अलग से वरिष्ठ आईपीएस अधिकारियों को लगाया गया था, लेकिन रेलगाड़ियां नहीं चली तो नहीं चली। भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत, गुरनाम सिंह चढ़ूनी, डॉक्टर दर्शन पार और बलवंत सिंह राजेवाल जैसे तमाम नेता अलग-अलग मोर्चों पर खुद ही रेल रोको अभियान की अगुवाई कर रहे थे। राकेश टिकैत ने इस मौके पर कहा कि हमने एक दिन पहले ही किसानों को बता दिया था कि कहां-कहां रेलगाड़ियों को रोका जाना है। संयुक्त किसान मोर्चा ने दस अक्टूबर को ही अपने बयान में कह दिया था कि अगर लखीमपुर मामले में केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा टेनी की बर्खास्तगी नहीं होती, गिरफ्तारी नहीं होती, तो हम अपना आंदोलन नहीं रोकने वाले।
लखीमपुर में हुई अरदास में भी किसान नेताओं ने चेतावनी दी थी कि अगर सरकार ने उनको हल्के में लेने की कोशिश की तो 18 अक्टूबर को सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक हम रेलगाड़ियों को ठप कर देंगे, और वही हुआ। संयुक्त किसान मोर्चा ने यह भी अपील की थी कि यह पूरा आंदोलन अहिंसक तरीके से होना चाहिए, किसी भी तरह से न तो रेलवे की संपत्ति को कोई नुकसान पहुंचाया जाए और ना ही किसी के साथ कोई जबरदस्ती या ज्यादती की जाए। जो कमाल की बात है वो ये कि रेवाड़ी, रोहतक, लाखन माजरा और खरावड़ समेत कई जगहों पर रेलगाड़ियों को रोकने के साथ ही किसानों ने भंडारे का भी इंतजाम किया था, जिससे मुसाफिरों को खाने पीने में कोई दिक्कत ना हो। किसानों ने मुसाफिर गाड़ियों में बच्चों के लिए अलग से दूध और पीने के पानी का भी बंदोबस्त किया। कई जगहों पर किसान संगठनों की तरफ से डॉक्टर भी तैनात नजर आए, जिससे आपात स्थिति में मुसाफिरों की मदद की जा सके। भारतीय किसान यूनियन के नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने भी अपील की थी कि सभी किसान भाई स्टेशनों के पास जाकर ट्रेनें रोकें। उन्होंने कहा कि तीनों कृषि कानूनों को रद्द कराने, एमएसपी पर फसलों की खरीद की गारंटी का कानून बनवाने और लखीमपुर खीरी हत्याकांड में गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा की गिरफ्तारी की मांग को लेकर रेल रोको आंदोलन की अपील की गई है। इसको सफल बनाने के लिए सभी जगहों पर किसान आगे आए। एक दिन पहले यानी 17 अक्टूबर को हरियाणा के रोहतक में किसान महापंचायत में चढ़ूनी ने सरकार को चेतावनी देते हुए कहा था कि सहनशीलता की भी एक सीमा होती है, हमारे धैर्य की परीक्षा मत लो, किसी भी सूरत में हम हिंसा का रास्ता नहीं अपनाएंगे। उन्होंने कहा कि सरकार के पास अभी भी इस मुद्दे को सुलझाने का समय है। वो ये ना सोचे कि हम डर के मारे सिर्फ धरने पर बैठे हुए हैं, सब कुछ करना जानते हैं हम। 26 जनवरी को आपने देख लिया होगा, बस हम शांति बनाए रखना चाहते हैं। बावजूद इसके कि हरियाणा की खट्टर सरकार ने कई किसानों के सिर फोड़ दिए, कई किसानों की हड्डियां तोड़ दी और कई सौ लोगों पर झूठे मुकदमे ठोक दिए। हरियाणा के मुख्यमंत्री जिस दिन बीजेपी कार्यकर्ताओं से कहते हैं कि लठ उठा लो, उसी दिन उत्तर प्रदेश में किसानों को कुचल दिया जाता है। चढ़ूनी ने कहा कि यह कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता। इसी मौके पर टिकैत ने कहा कि सरकार हमारे सब्र का इम्तिहान ले रही है, हमें उसके झांसे में नहीं आना है। हम अपने किसान भाइयों को समझा देना चाहते हैं कि हमें हाथ नहीं उठाना है। सरकार मारेगी, लठ मारेगी, डंडे मारेगी, जेलों में भी ले जाएगी, जाएंगे, सरकार का हर जुल्म सहेंगे, पर हमें हाथ नहीं उठाना है। अगर हमने हाथ उठा लिया तो ये कहीं जाति में फंसाएंगे, कहीं धर्म में फंसाएंगे, ये हमारे हिंसक होने का इंतजार कर रहे हैं। जिस दिन हमने हाथ उठा लिया उसी दिन आम जनमानस हमारे खिलाफ हो जाएगा।
ऐसी गलती हमें भूल के भी नहीं करनी है। संयुक्त किसान मोर्चा ने 18 अक्टूबर की शाम एक बयान में चेतावनी दी कि रेल रोको आंदोलन के बाद भी अगर उनकी मांगें नहीं मानी गई तो आंदोलन को और तेज करेंगे हम। इसे लेकर देश भर के किसान नेता बैठक करेंगे, आगे की रणनीति बनाएंगे। आपको बता दें कि लखीमपुर खीरी किसान हत्याकांड के शहीदों की अस्थियों के साथ उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब और दूसरे राज्यों में शहीद कलश यात्राएं निकाली जा रही हैं। इन यात्राओं से भारी संख्या में लोग जुड़ रहे हैं। 3 अक्टूबर को लखीमपुर में किसानों ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा और उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के दौरे का विरोध करते हुए काले झंडे दिखाए थे। तभी पीछे से आ रहे गाड़ियों के काफिले ने निहत्थे किसानों को कुचल दिया था। इनमें 4 किसानों की मौके पर ही मौत हो गई थी। इसके बाद भड़की हिंसा में किसानों ने एक ड्राइवर समेत 4 लोगों को पीट-पीट कर मार डाला था। कार से कुचलकर एक स्थानीय पत्रकार की भी मौत हो गई थी। इस मामले में किसानों के भारी दबाव के बाद केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा मोनू समेत 14 लोगों के खिलाफ हत्या और आपराधिक साजिश का केस दर्ज किया गया था। लेकिन किसान मांग कर रहे हैं कि अजय मिश्रा टेनी को मोदी मंत्रिमंडल से बर्खास्त किया जाना चाहिए। इसके बिना न तो इस मामले में निष्पक्षता से जांच हो सकती है और ना ही न्याय हो सकता है। इसलिए टेनी को पहले मंत्रिमंडल से बर्खास्त किया जाए और इसके बाद गिरफ्तार करके उसे जेल में डाला जाए। लेकिन मोदी सरकार ने अभी तक इस मांग पर कोई विचार नहीं किया है। लेकिन रेल रोको अभियान की सफलता के बाद से सरकार के होश उड़े हुए हैं। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब तो सब्सक्राइब किया ही होगा, हमारे फेसबुक पेज पर भी जाइए, उसको लाइक और फॉलो कर लीजिए। और अगर फेसबुक पर हमारा वीडियो देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब पेज पर जाइए और उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार। कितनी देर का हुआ?